Hi friends, welcome back to Education India. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे वेस्ट बंगाल इलेक्शन 2021 के ओपिनियन पोल के बारे में, जो कि अभी आप सभी के सामने पेश करेंगे सभी दो सौ चौरानवे सीटों के साथ में, जिससे आप सभी को ये मालूम होगा कि अब की बार किस पार्टी को कितनी सीटें मिलेगी, किस पार्टी के हाथ में कितना वोट बैंक रहेगा, यानी कि किस पार्टी को जनता का कितना समर्थन मिलेगा, जिससे आप सभी को ये पता चल जाएगा कि अब की बार वेस्ट बंगाल में किस पार्टी की नई सरकार बनेगी। तो ये सब जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, लेकिन उससे पहले आप सभी से हमारा एक छोटा सा निवेदन है कि आपके अपने इस चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब करिए और पास ही में दिख रहे घंटी के निशान को प्रेस कीजिए, ताकि आपको आगे भी वेस्ट बंगाल इलेक्शन के बारे में हर एक जानकारी सबसे पहले देखने को मिल जाए। तो चलिए अभी हम जानते हैं वेस्ट बंगाल इलेक्शन 2021 के ओपिनियन पोल के बारे में पूरी जानकारी और आपको बताते हैं अब की बार वेस्ट बंगाल में किस पार्टी की सरकार बनेगी। तो वेस्ट बंगाल इलेक्शन 2021 के नतीजों पर जो है पूरे देश के लोगों की निगाहें बनी हैं, क्योंकि यहां पर BJP और कांग्रेस पार्टी ने अपनी पूरी ताकत झोंकी। और दोस्तों इसलिए झोंकी है क्योंकि वेस्ट बंगाल में जो है ममता बनर्जी की ओर से भारतीय जनता पार्टी को चैलेंज किया गया है कि आप बनाकर दिखाइए वेस्ट बंगाल में अपनी पार्टी की सरकार। और दोस्तों इसी चैलेंज को जो है भारतीय जनता पार्टी ने स्वीकार किया और भारतीय जनता पार्टी की ओर से जो है अपने केंद्रीय बलों के साथ पश्चिम बंगाल में उतारा गया, यानी कि अमित शाह, नरेंद्र मोदी, जेपी नड्डा, कैलाश विजयवर्गीय जैसे बड़े-बड़े मंत्रियों के साथ जो है भारतीय जनता पार्टी पश्चिम बंगाल के सियासी मैदान में अपना पताका लहराने के लिए उतरी है और TMC पार्टी को चुनौती दे रही है। अब दोस्तों कितनी चुनौती TMC पार्टी को मिल रही है वह अभी आप सभी को ओपिनियन पोल के आंकड़ों के साथ बताते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ओपिनियन पोल से बात यहां पर हम जानते हैं TMC के आंकड़ों की, जहां पर TMC को जो है सीटें एक सौ चौपन से लेकर एक सौ चौसठ मिल रही है, यानी TMC पार्टी जो है बहुमत के आंकड़े को पार करिए और बहुमत का आंकड़ा 148 सीट का। इससे में TMC पार्टी की एक बार फिर से सत्ता में वापसी हो रही है। वोट प्रतिशत की बात करते हैं, जो कि TMC के नाम बयालीस प्रतिशत होता नजर आ रहा है, यानी TMC पार्टी को अच्छा वोट बैंक भी मिल रहा है, अच्छा जनता का समर्थन भी मिल रहा है और ऐसे में TMC पार्टी एक बार फिर से वेस्ट बंगाल की सत्ता पर विराजमान होती बताई जा रही है ओपिनियन पोल के साथ में, यानी कि ओपिनियन पोल के आंकड़ों के रूप में। अब दोस्तों TMC के बाद में बात कर लेते हैं भारतीय जनता पार्टी की, जो कि 2016 के विधानसभा चुनाव में मात्र तीन सीटों पर ढेर हो चुकी थी। अब दोस्तों भारतीय जनता पार्टी ने अब की बार केंद्रीय बलों को जो है पश्चिम बंगाल में उतारा है, जिससे BJP को एक बहुत ही बड़ा फायदा हो रहा है। जहां पर भारतीय जनता पार्टी पिछली बार तीन जो है नंबरों तक रह गई थी, यानी तीन सीटों पर रह गई थी, लेकिन अब की बार तीन लिस्ट में आ चुकी है और सैकड़ा पार करी है और भारतीय जनता पार्टी अब की बार 102 से लेकर 112 सीटों पर कब्जा कर सकती है, ये ओपिनियन पोल का आंकड़ा बता रहा है। अब दोस्तों भारतीय जनता पार्टी के वोट प्रतिशत की बात कर लेते हैं, यानी कि वोट बैंक की बात कर लेते हैं, जो कि 34 प्रतिशत बताया जा रहा है, यानी कि चौंतीस परसेंट वोट शेयर के साथ BJP अच्छा खासा यहाँ पर TMC पार्टी को टक्कर दे रहा है और TMC को चुनौती दे रहा है। कांग्रेस और Left की बात करते हैं, जो कि अब की बार गठबंधन में आ चुके हैं और दोस्तों कई ऐसे भी साल रहे हैं जहां पर कांग्रेस पार्टी और Left चीर प्रतिद्वंदी माने जाते थे, जो कि अभी कांग्रेस पार्टी और BJP है वैसे ही कभी के टाइम में रह चुके हैं कांग्रेस पार्टी और Left, लेकिन अभी यहाँ पर वर्तमान समय में पश्चिम बंगाल में कांग्रेस पार्टी और Left यानी कि वाम दल एक साथ आ चुके हैं। अब दोस्तों ये दोनों दल कौन सी कितनी सीटों पर कब्जा करें वह आप सभी को ओपिनियन पोल से बताते हैं, जहां पर कांग्रेस और Left जो है 22 से लेकर 30 सीटों पर कब्जा करता बताया जा रहा है, यानी कि कांग्रेस और Left का जो गठबंधन है वह 22 से लेकर 30 सीटों पर अपना दावा ठोक रहा है। अब दोस्तों वोट बैंक की बात करते हैं तो इन दोनों ही दलों का जो गठबंधन है वो उनतीस उन्नीस फीसदी वोट बैंक के साथ एक अच्छा खासा वोट बैंक लेकर अपने झोली में डाल रहा है, लेकिन सीटों काफी कम है। ऐसे में कांग्रेस पार्टी और Left पहले ही पश्चिम बंगाल में जो अपनी सरकार बनाने का दावा उससे बाहर हो रही है। अन्य दलों की बात करते हैं जो कि एक से तीन सीटों पर ही ढेर हो रहे हैं, जिनमें बड़े-बड़े दल हैं, कई यहाँ पर बड़े-बड़े नेताओं के दल हैं, जिनमें ओवैसी का भी दल है, इसके अलावा पीर ज़्यादा का भी दल है, इसके अलावा अन्य दल है जो कि 100 लेकर तीन सीटों पर ढेर हो रहे हैं पाँच परसेंट वोट बैंक के साथ में। अब दोस्तों ये है वेस्ट बंगाल इलेक्शन 2021 का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल।
जिससे दोस्तों ये साफ तौर पर देखा जा रहा है कि किस प्रकार TMC एक बड़े दल के रूप में जो है वेस्ट बंगाल में अपना पताका लहरा रहा है। भारतीय जनता पार्टी TMC पार्टी जो है यहाँ पर टक्कर दे रहा है और भारतीय जनता पार्टी जो है अपना इलाका ढूंढ रहा है पश्चिम बंगाल में। हालांकि पश्चिम बंगाल में BJP को कहीं सीटों पर जीत मिलती बताई जा रही है, लेकिन पूरा इलाका कवर नहीं कर पा रहा है, यानी BJP पश्चिम बंगाल में अपनी सरकार बनाने में विफल होता बताया जा रहा है। कांग्रेस और Left सत्ता से काफी दूर है, 22 से लेकर 30 सीटों पर ढेर होते बताए जा रहे हैं। अन्य एक से लेकर 3 सीटों के साथ ही अपना पूरी तरह से पश्चिम बंगाल में सफाया करवा रहा है। तो इस सब प्रकार यह आंकड़ा था ओपिनियन पोल का। अब दोस्तों यदि आपको ये पूरा ओपिनियन पोल अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को एक लाइक करिए और दोस्तों आगे भी इसी प्रकार की अन्य खबरों के लिए आपके अपने इस चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब करिए। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।